Hello everyone, welcome to our worksheet series. आज से हम शुरू कर रहे हैं कक्षा दूसरी की हिंदी worksheet सीरीज। हमारा पहला पार्ट है नीमा की दादी। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ लिखिए। तो हमें इनके मीनिंग्स बताने हैं। स्कूल, विद्यालय, सिर्फ, केवल, इंतज़ार, प्रतीक्षा, मैदान, खेलने की जगह, रोज़, प्रतिदिन, खूब, बहुत सारी, दर्द, पीड़ा। अब है नीचे दिए गए शब्दों को चुनकर खाली स्थान भरो। कौन कौन से शब्द हमें यूज करने हैं? दर्द, इंतजार, दोपहर, चप्पलें, समय। चलिए पहला वाक्य देखते हैं। नीमा डैश में दो बजे स्कूल से लौटती है। तो नीमा दोपहर में दो बजे स्कूल से लौटती है। फिर है दादी के घुटनों में दर्द रहता है। यहाँ बिंदु नहीं आएगा, तो दादी के घुटनों में दर्द रहता है। फिर है दादी को नीमा का डैश रहता है, इंतज़ार रहता है, खेलने में डैश जल्दी करता है, समय जल्दी करता है। नीमा दौड़कर दादी की डैश ले आई, चप्पलें ले आई। तो ये आप याद करेंगे। अब है निम्नलिखित शब्दों पर अनुस्वार लगाइए। अनुस्वार क्या होता है? बिंदु जो कि लाइन के ऊपर और अक्षर के ऊपर लगाया जाता है। चलिए करते हैं। पहला है मे, मे में आएगा म पे, हैं, ह पे, कहीं, ह पे, घुटनों, न पे, इंतज़ार, ई पर, क्यों, य पे, नहीं, ह पे, चप्पलें, ल पे, दोनों, न पे, शंख, श पे, पतंग, त पे, बंदर, ब पे, मंदिर, म पे, अंगूर, अ पे और बातें त पे। तो ये आप लगाना सीखेंगे। अगला प्रश्न है निम्नलिखित शब्दों पर चंद्र बिंदु लगाइए। चंद्र बिंदु कैसे लगाया जाता है? ये चांद और ये बिंदु की तरह। पाँच, पाँच में लगेगा प पे सांप, स पे कांच, क पे दांत, द पे हंसी, ह पे हूँ, ह पे हंसना, ये भी ह पे, और चांद च पे। तो आप चंद्र बिंदु लगाना सीखेंगे। अब है निम्नलिखित शब्दों पर नुक्ता लगाइए। देखिए एक होता है बिंदु जो लाइन के ऊपर या अक्षर के ऊपर लगता है, नुक्ता लगता है किसी भी अक्षर के नीचे, इसको नुक्ता कहते हैं। तो यहाँ हमें नुक्ता लगाना है। पहला है सिर्फ, तो इसमें फ के नीचे आएगा तो ये सिर्फ फ बन जाएगा। सब्जी, तो ज के नीचे लगेगा तो ज बन जाएगा। ऐसे ही इंतज़ार, ज के नीचे, रोज़, इसमें भी ज के नीचे, थोड़ी, ड के नीचे, दौड़कर और जोर ज के नीचे। तो इनको हम बोलते हैं नुक्ता।
अब है निम्नलिखित में से नाम और काम वाले शब्दों को अलग अलग कीजिए। नाम वाले शब्द क्या होते हैं? जो नाम बताते हैं किसका, या तो किसी व्यक्ति का, किसी जगह का या किसी वस्तु का। और काम वाले शब्द ये बताते हैं कि कौन सा काम हम कर रहे हैं। नीमा, ये किसी का नाम है। स्कूल, ये जगह का नाम है। दादी, ये भी नाम है। सब्जी काटना, ये है काम, तो इसको हम काम वाले शब्दों में लिखेंगे। घुटने यानी कि नीज, ये हमारे बॉडी पार्ट्स हैं, तो ये उसका नाम हो गया। तेल मलना, तेल मलना मतलब ये काम करना है। खाना खाना, ये भी काम वाले शब्द हैं। तेल, ये एक वस्तु का नाम है, तो हम नाम वाले शब्दों में लिखेंगे। चप्पलें, ये भी कोई वस्तु है तो नाम वाले शब्द। बातें करना, ये काम वाले शब्द। खेलना, ये भी काम वाले शब्द। और खेल का मैदान, ये जगह का नाम है, तो ये आएगा नाम वाले शब्द में। तो इनको आप अलग-अलग करेंगे। अब है निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर चुनकर लिखिए। पहला प्रश्न है, नीमा स्कूल से कितने बजे लौटती है? दो बजे लौटती है। घर पर कौन होता है? नीमा की माँ होती है, नीमा के दादाजी होते हैं या फिर नीमा की दादी होती है। तो घर पे होती है नीमा की दादी। फिर है दादी को कहाँ दर्द रहता है? सिर में, कमर में या घुटनों में? तो दादी को रहता है घुटनों में दर्द। फिर है नीमा खाना खाते खाते किसकी बातें सुनाती है? स्कूल की, घर की या खेल की? तो वो स्कूल की बातें सुनाती है। फिर है नीमा खेलने कब जाती है? सुबह, शाम या दोपहर? तो वो शाम को खेलने जाती है। नीमा का इंतज़ार कौन कर रहा होता है? दादाजी, माँ या फिर दादी? तो दादी नीमा का इंतज़ार कर रही होती हैं। तेल मलना का क्या अर्थ है? तेल से नहाना, तेल की मालिश करना या तेल खाना? तो तेल मलना होता है तेल की मालिश करना। अब है निम्न प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पाठ में कौन-कौन है? पाठ में नीमा और उसकी दादी हैं। नीमा की दादी घर पर ही क्यों रहती हैं? क्योंकि नीमा की दादी अब बड़ी हो गई हैं, इसलिए वो घर पर ही रहती हैं। हमें कब समय का पता नहीं चलता? हम जब अपना कोई मनपसंद काम करते हैं तो हमें समय का पता बिल्कुल भी नहीं चलता। दादी घुटनों में तेल क्यों मलती हैं? क्योंकि दादी के घुटनों में दर्द रहता है। हमारा समय कब नहीं कटता? जब किसी काम में हमारा मन नहीं लगता तो हमारा समय नहीं कटता है। मैदान में जाकर दादी ने क्या किया होगा? अब दादी के तो घुटनों में दर्द था, तो दादी ने क्या किया होगा? मैदान में जाकर दादी ने सभी बच्चों को खेलते देखा होगा और थोड़ी सी सैर की होगी।
आप स्कूल से घर आकर अपना समय कैसे बिताते हैं तो ये आपको ही बताना पड़ेगा कि घर आके आप क्या करते हैं। इस पाठ से हमने क्या सीखा? इस पाठ से हमने सीखा कि हमें अपने घर में बुज़ुर्गों के साथ भी समय बिताना चाहिए, उनके साथ खेलना चाहिए और उनके साथ बहुत सारी बातें करनी चाहिए। तो ये था हमारा पाठ नीमा की दादी। मिलते हैं अगले पाठ में, तब तक स्वस्थ रहिए, सीखते रहिए।